नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ आयुषी श्रीवास्तव। पंजाब की पांच राज्यसभा सीटों पर इकतीस मार्च को चुनाव होने जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने पांचों सीटों के लिए अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है, लेकिन इन पांच नामों में तीन ऐसे नाम हैं जो आपके लिए यानी कि आम आदमी पार्टी के लिए बेहद अहम माने जा रहे हैं। कौन है ये तीन नाम, आइए जानते हैं। दरअसल अगर सबसे पहले हम बात करें आपके पहले चेहरे की जो राज्यसभा सीट के लिए चुने गए हैं, तो वो है संदीप पाठक। बता दें डॉक्टर संदीप पाठक पंजाब में आम आदमी पार्टी की बड़ी जीत के पीछे जिस रणनीतिकार का सबसे ज्यादा नाम सामने आया वो संदीप पाठक ही है। बता दें कि आई I T Delhi से वो पढ़े हुए हैं। वहीं डॉक्टर संदीप पाठक ने तीन साल में पंजाब में डेरा डालकर बूथ लेवल तक संगठन बनाया। डॉक्टर संदीप पाठक आई I T में फिजिक्स के जाने माने प्रोफेसर माने जाते हैं। वह आपको बता दें कि वो लंदन में रहकर नौकरी कर रहे थे, वहां से लौटकर वो पंजाब में आपके लिए लंबे समय से काम कर रहे थे। उन्हें आपकी पंजाब की जीत में सबसे ज्यादा श्रेय दिया जा रहा है। संदीप पाठक को अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान का करीबी माना जाता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक डॉक्टर संदीप पाठक ने चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के साथ काम किया। किशोर के साथ उन्होंने दिल्ली चुनाव के लिए रणनीति बनाई। इसी दौरान अरविंद केजरीवाल के सलाहकार टीम से जुड़े भी रहे। धीरे धीरे वो अरविंद केजरीवाल के सबसे खास बनते चले गए। वहीं पार्टी ने उन्हें पंजाब में प्रमुख भूमिका निभाने की जिम्मेदारी दी। बता दें कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पी एच डी संदीप पाठक अरविंद केजरीवाल के टीम में बैकरूम बॉय की तरह काम करते हैं। केजरीवाल ने पंजाब में जीत के बाद संदीप पाठक को धन्यवाद दिया। उन्होंने संदीप पाठक के राजनीतिक रणनीतिकार और अभियान डिजाइनर के रूप में उनके योगदान की सराहना की। संदीप पाठक कई सालों से पंजाब में आपके लिए रणनीति बनने के लिए सक्रिय माने जाते हैं। वो पंजाब में आम आदमी पार्टी की टीमों के साथ बिना लाइमलाइट में आए चुपचाप काम कर रहे हैं। संदीप पाठक छत्तीसगढ़ के मुंगेली जिले के लोरमी के रहने वाले हैं। संदीप के पिता शिव कुमार पाठक एक किसान हैं। चार अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को जन्म संदीप परिवार के सबसे बड़े बेटे हैं। संदीप से छोटे उनके भाई प्रदीप पाठक हैं और बहन प्रतिभा पाठक है। संदीप ने शुरुआती पढ़ाई लोरमी से की है। वहीं आपने जो दूसरे सबसे अहम चेहरे का नाम दिया वो था अशोक मित्तल का। बता दें अशोक मित्तल पंजाब की जानी मानी लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के फाउंडर हैं। शिक्षा के क्षेत्र में वे अपने काम और समाज सेवा के लिए जाने जाते हैं। सामान्य परिवार से आने वाले अशोक मित्तल ने अपने दम पर सफलता प्राप्त की। भारत की सबसे बड़ी लवली यूनिवर्सिटी से वो चेयरमैन भी है। बता दें वो देश के सबसे सफल उद्योगपतियों में से एक हैं। उनका परिवार विभाजन के बाद पाकिस्तान से हिंदुस्तान आकर बसा। उनके पिता ने जालंधर में मिठाई की दुकान से अपने बिजनेस की शुरुआत की थी, जिसका नाम था लवली स्वीट्स। इसके बाद ऑटोमोबाइल क्षेत्र में मारुति कार की डीलरशिप में उन्होंने सफलता प्राप्त की। इसके बाद दो हज़ार एक में अपना संस्थान खोला और उससे पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी से संबद्ध किया।
एल पी यू को दो हज़ार पाँच में यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला और वो पंजाब की पहली निजी यूनिवर्सिटी बन गई। एल पी यू आज पैंतीस देशों के तीस हजार से ज्यादा छात्रों को शिक्षा दे रही है। अब इस लिस्ट में सबसे आखिरी और सबसे अहम नाम जो है वो है संजीव अरोड़ा का। जी हाँ, बता दें पंजाब से राज्यसभा के लिए आम आदमी पार्टी ने संजीव अरोड़ा के नाम का भी ऐलान किया। अरोड़ा लुधियाना के जाने माने टेक्सटाइल कारोबारी हैं। साथ ही साथ पिछले दो दशक से वो समाज सेवा के क्षेत्र में हैं। महिलाओं के बीच ब्रेस्ट कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाने के साथ साथ वो कृष्णा प्राण कैंसर चैरिटेबल ट्रस्ट भी चला रहे हैं। कृष्णा प्राण कैंसर चैरिटेबल ट्रस्ट को संजीव अरोड़ा के माता पिता के कैंसर के कारण जान गंवाने के बाद स्थापित किया गया। ये ट्रस्ट पिछले पंद्रह वर्षों से पंजाब के लोगों के लिए सेवा कर रहा है और एक सौ साठ से अधिक कैंसर रोगियों का निःशुल्क इलाज करा रहा है। बता दें संजीव अरोड़ा दयानंद मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल लुधियाना के गवर्निंग बोर्ड में से एक हैं। पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के एपेक्स काउंसिल के वो सदस्य भी रह चुके हैं। वहीं संजीव अरोड़ा पंजाब के एक प्रमुख संस्थान सतलुज क्लब लुधियाना के सचिव भी रह चुके हैं, जिन्होंने एम्बुलेंस, पी पी ई किट और अन्य आवश्यक चीजों को दान करके लुधियाना जिला प्रशासन को पर्याप्त सहायता प्रदान की थी। वहीं संजीव अरोड़ा ने पिछले कुछ वर्षों में पंजाब के लोगों के लिए सेवा और सम्मान और मान्यता प्राप्त की है। तो पंजाब में राज्यसभा के लिए पांच सीटों के लिए इकतीस मार्च को चुनाव होने जा रहा है। ऐसे में ये तीन अहम नाम है जिसको लेकर लगातार चर्चा, लगातार ट्रेंड में ये नाम बने हुए हैं, जो आपके लिए बेहद अहम माने जा रहे हैं। वही आपको बता दें कि राज्यसभा चुनाव के लिए इक्कीस मार्च को सोमवार को नामांकन फाइनल कर दिया गया। ये सभी पांच सीटें हाल ही में विधानसभा चुनाव में शानदार जीत दर्ज करने के बाद आम आदमी पार्टी के हिस्से में आ चुकी हैं। बता दें कि आम आदमी पार्टी की तरफ से राघव चड्ढा, हरभजन सिंह को भी मैदान में उतारा गया है। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.